तो आईपीएल 2022 का नौवां मुकाबला मुंबई इंडियंस बनाम राजस्थान रॉयल्स के बीच खेला जाने वाला है, जहां मुंबई इंडियंस की playing 11 में सूर्य कुमार यादव की वापसी और ये तो वहीं राजस्थान रॉयल्स की playing 11 में भी काफ़ी बड़ा बदलाव होने वाला है। तो ऐसे में दोनों टीमों की playing 11 ने क्या रहने वाली है, कौन से वेन्यू पे ये मुकाबला खेला जाएगा, दोनों टीमों के बीच हेड टू हेड रिकॉर्ड के साथ में हम प्रेडिक्शन भी करने वाले, कौन सी टीम में मुकाबला जीतने वाली है, वही आपको फैंटेसी टिप्स भी मिलने वाला है। तो दोस्तों वीडियो काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंस रहने वाली है, वीडियो में अंत तक बने रहना और अगर आप इस चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा देना। तो आइए चलो वीडियो स्टार्ट करते हैं। आप सभी को बता दो, अगर आपको किसी भी मैच का 100% एक्यूरेसी के साथ प्रेडिक्शन जानना है तो आप Manish Bhai को कांटेक्ट कर सकते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले हम बात करते हैं टाइमिंग एंड वेन्यू की। तो आईपीएल 2022 का नौवां मुकाबला मुंबई इंडियंस बनाम राजस्थान रॉयल्स के बीच दोपहर को साढ़े तीन बजे डीवाई पाटिल स्टेडियम मुंबई में खेला जाने वाला है। वहीं अब बात करते हैं दोनों टीमों की playing 11 की। टीमों की playing 11 में काफी बड़े बदलाव होने वाले, जहां मुंबई इंडियंस की playing 11 में दो बहुत ही बड़े बदलाव होने वाले, जहां सूर्य कुमार यादव और फेबियन एलन को playing 11 में जगह मिलेगी, तो वहीं डेनियल सैम्स बाहर बैठने वाले। तो मुंबई इंडियंस की playing 11 कुछ इस तरह रहने वाली है। रोहित शर्मा, ईशान किशन ओपन करने वाले, तीन नंबर पर सूर्य कुमार यादव, चार नंबर पर तिलक वर्मा, पांच नंबर पर केरन पोलार्ड, छह नंबर पर टिम डेविड, सात नंबर पर फेबियन एलन, आठ नंबर पर मुरुगन अश्विन, नौ नंबर पर टाइमल भी, दस नंबर पर जसप्रीत बुमराह और ग्यारहवें नंबर पर बशील थम्पी रहने वाले हैं। वहीं राजस्थान रॉयल्स की playing 11 में नथन कल्टर नीले बाहर बैठ सकते और उनकी जगह डेरियल मिचेल को playing 11 में जगह मिल सकती है। और राजस्थान रॉयल्स की playing 11 कुछ इस तरह रहने वाली है। यशस्वी जायसवाल, जॉस बटलर ओपन करने वाले, तीन नंबर पर देवदत्त पडिक्कल, चार नंबर पर कैप्टन संजू सैमसन, पांच नंबर पर शिमरन हेटमायर, छह नंबर पर रियान पराग, सात नंबर पर डेनियल मिचेल, आठ नंबर पर रविचंद्रन अश्विन, नौ नंबर पर ट्रेंट बोल्ट, दस नंबर पर युजवेंद्र चहल और ग्यारहवें नंबर पर प्रसिद्ध कृष्णा रहने वाले। तो दोस्तों दोनों टीमों की playing 11 कुछ इस तरह रहने वाली, हालांकि एक दो बड़े चेंजेस हो सकते हैं। वहीं अगर हम दोनों टीमों के बीच हेड टू हेड रिकॉर्ड की बात करें, जहां दोनों टीमें आईपीएल में आपस में टोटल 25 मुकाबला खेले और 25 में से 13 मुकाबला मुंबई इंडियंस ने जीता, तो वहीं 11 मुकाबला राजस्थान रॉयल्स ने जीता, यानी कि दोनों टीमों के बीच कांटे की टक्कर देखने को मिलने वाली है। दोनों टीमें आईपीएल 2022 में एक एक मुकाबला खेला है, जहां मुंबई इंडियंस को पहले मुकाबले में हार मिली थी, तो वहीं राजस्थान रॉयल्स ने पहले मुकाबले में जबरदस्त जीत के साथ शुरुआत की है। तो अब बात करते हैं टॉस की। तो जैसे कि आईपीएल 2022 में जो भी टीम टॉस जीतती है वो पहले बॉलिंग करने का फैसला लेती है और उनका निर्णय सही भी रहता है। 95% ऐसे कि जो चेस करती है टीम वो ये मुकाबला जीतती है। मात्र राजस्थान रॉयल्स ही एक ऐसी टीम है जो चेसनाबल के पहले बैटिंग करके जीती है, बाकी जितनी भी टीमें टॉस जीती है वही मुकाबला भी जीती है। तो इस मुकाबले में जो भी टीम टॉस जीतेगी वो पहले बॉलिंग करने का फैसला लेने वाली है। वही अगर हम बात करें Weather Report की, तो आईपीएल 2022 का ये मुकाबला मुंबई के डीवाई पाटिल स्टेडियम में खेला जाएगा और यहाँ पर बारिश होने की कोई भी आशंकाएं नहीं है, पूरी तरह से वेदर क्लियर रहने वाला। तो हमको ये मुकाबला काफ़ी बेहतरीन और अच्छे से देखने को मिलने वाला है। अब बात करते हैं प्रेडिक्शन की, कौन सी टीमें मुकाबला जीतने वाली। दोनों ही टीमें अपने आप में काफ़ी ज़्यादा मजबूत और बेहतरीन है। जहां मुंबई इंडियंस पांच बार की चैंपियन है तो वही राजस्थान रॉयल्स भी एक बार की चैंपियन है। वही मुंबई इंडियंस को थोड़ा सा सुकून जरूर मिलेगा क्योंकि इस मुकाबले में सूर्य कुमार यादव की वापसी हुई है, तो वही राजस्थान रॉयल्स भी अपना पहला मुकाबला जीतकर काफी ज्यादा कॉन्फिडेंस में है। तो अगर हम टॉप ऑर्डर की बात करें तो टॉप ऑर्डर में जहां दोनों टीमें काफी ज्यादा मजबूत है, तो वही मिडल ऑर्डर में मुंबई इंडियंस थोड़ी सी मजबूत नजर आ रही है राजस्थान रॉयल्स, लेकिन लोअर ऑर्डर में राजस्थान रॉयल्स काफी ज्यादा मजबूत दिखाई दे रही है मुंबई इंडियंस। तो 19-20 के फर्क से ये मुकाबला राजस्थान रॉयल्स से जीत सकती है। वैसे दोस्तों आपको क्या लगता है कौन सी टीमें जीतेगी, आप हमें comment करके बता सकते हैं। वही अब बात करते हैं फैंटेसी टिप्स की, तो ये दो टीमों में तीन खिलाड़ियों को लेना हंड्रेड परसेंट बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। युजवेंद्र चहल, जसप्रीत बुमराह और टीम डेविड, ये तीन खिलाड़ी ऐसे जो मैच का पूरी तरह से पासा पलट सकते हैं। वैसे दोस्तों अगर आपको कंप्लीट टीम चाहिए तो आप हमारा Telegram चैनल ज्वाइन कर लीजिए, मैं वहाँ पर टीम प्रोवाइड करता हूँ। तो दोस्तों इस वीडियो में बस इतना ही। अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा देना। Thank you so much guys for watching this video.